दोस्तो हम अपनी जिन्दगी का एक दियाई हिस्सा सोने में ही निकाल देते हैं लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम अपनी जिन्दगी के कीमती हिस्से को सोकर बरबात कर रहे हैं क्योंकि दोस्तो मैं आपको बता दू कि हमारे सोने के पीछे कई अच्छी बजा बताई गई है। दोस्तो जब हम सोते हैं तो इससे हमारे शरीर में हार्मोन्स और रिपेट डिशूस बनते हैं जिससे हमारे पुराने सेल्स की जगा नए सेल्स आते हैं। अगर हम दिन में कोई कसरत या मेहनत का गाम करते हैं तो ऐसे में हमारे शरीर की मास पेशियों को बढ़ने देने के लिए और हमारे शरीर के फैट को बर्न होने के लिए हमारा सोना बहुत ही जरूरी होता है लेकिन दोस्तों क्या हो अगर हम सोना बंद कर दें दोस्तो सुनने में तो ये काफी अजीब लगता है लेकिन अगर हमने सोना बंद कर दिया तो शरुवात में तो हमें जादा कुछ नहीं होगा और अगले 24 गंटों तक हमें सब कुछ नोर्मल ही लगेगा लेकिन अगले 24 गंटों के बाद आपके सारे रियक्शन्स धीवें पढ़ने लगेंगे यसे में आप वो सब भूलने लगेंगे जो आप कर रहे है और बाहर से आपको ऐसा नजार आएगा जैसे कि आप नशे में है दोस्तो फिर दो दिन बाद नीन ना लेने की बज़ा से आपके शरी को ये लगने लगेगा कि आप बंद पड़ रहे है और ऐसे में आपके शरी में ठीक तरह से गुलुकोज भी नहीं बनेगा जिसकी बज़ा से आपके शरी को उसकी एनरजी नहीं मिल पाईगी फिर आपका चेहरा उत्रा हुआ दिखने लगेगा आपकी आखे लाल पड़ने लगेगी जिसकी बज़ा से आपके चेहरों पर जुर्रीया साफ नजर आने लगेगी फिर दोस्तों तीन दिन बिना सोए आपकी आपकी आपके और भी जादा खराब होने लगेगी क्योंकि इसके बास शुरू होगा आपके ना सोने का असली मज़ा ऐसे में आपको अजीब औ गरीब शीजी लजर आने लगेगी क्योंकि अपनी रेम सिलिप के बगेगी आपका दिमाग हर अच्छे बुरे सबने आपको खुली आँखों से दिखाने लगेगा और दोस्तो बहतर गंटे के बाद आपका शरीर खुछ से प्रोटीन लेने लगेगा मतलब कि आपका शरीर अपनी इमान स्पेशियों से प्रोटीन लेने लगेगा क्योंकि आपके शरीर को जहां से भी एनरजी मिल सकेगी वो लेगा जैसे कि आपके शरीर में बचा हुआ गुलोपोज आपकी मांस पेशिया और आपके टिशूस आपका शरीर आपके अंदर की हर उच जगा से एनरजी लेगा जहां से उसे एनरजी मिल सकती है और दोस्तों दो हपतों के बाद आपका रोगों से लड़ने वाला सिस्टम इतना जादा कमज़र हो जाएगा कि आप किसी आम सरुजे जुकाम से भी मर जाएंगे इसके बाद तीन अपतों तक ना सोने की बचा से आखिरकार आप हाट अटेक की बचा से मर जाएंगे लेकिन दोस्तो अगर किसी के शरीर में एक्स्ट्रा मसल या फैट है तो वो इंसान शायद थोड़े और दिनों तक भी जिन्दा रह सकता है तो दोस्तो अब तो आप यह बात जान चुके हैं कि हमारा सोना हमारे शरीर के लिए कितना जादा जरूरी है लेकिन अगर कोई तीन अपतों तक वेना सोय इस एक्सपेरिमेंट को करने का ट्राइ करना चाहते हैं तो मैं आपको ऐसा करने के लिए बिलकुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि अब तो आप भी यह बात जान चुके हैं कि अगर आपने ऐसी बेवापूफी करने की कोशिस की तो इससे आपकी जान भी जा सकती है इसलिए दोस्तों हमें रात को कम से कम 7-8 घंटों की नीद लेना जरूरी है ताकि हमारे शरीर दुवारा से रिचार्ज हो सके दोस्तों उम्मेद है कि यह बीडियो आपको जरूर पसान आई होगी अगर आपको बीडियो चला से भी पसान आई हो तो पिलिज इस बीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और आगे और भी ऐसे यह अमेजिंग बीडियो को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए थेंक्स पर वाचिंग दिस बीडियो